Hello everyone, welcome to Pooja technical classes. इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं LRC SSA Amin की आठ हज़ार दो सौ चवालीस पदों पर जो बहाली चली है, जिसका online apply हो रहा है कल से, उसी के रिगार्डिंग हम नई अपडेट लेकर आए हैं। कई बच्चों का ये कमेंट था कि उन्नीस, बीस और इक्कीस और बाईस का ऑप्शन नहीं दे रहा है, क्या कुछ गड़बड़ी चल रही थी वेबसाइट पे। ये अब समस्या जो है कि सॉल्व कर दी गई है। अब आप लोग जो है कि इसका ऑफिशियल वेबसाइट पे जाकर जो है कि सभी बच्चे फॉर्म अप्लाई कर पाएंगे। डिस्क्रिप्शन में लिंक मिलेगा उस वेबसाइट का, जहां से जाकर जो क्लिक करके आप डायरेक्ट वेबसाइट पर चले जाएंगे और आप अपना फॉर्म अप्लाई कर पाएंगे। इस वीडियो में हम जानकारी देने वाले हैं कि इस बहाली को, इस फॉर्म को फिलअप करने के लिए क्या-क्या डिटेल, क्या-क्या डॉक्यूमेंट रिक्वायर होंगे, उसी के रिगार्डिंग हम इस वीडियो में जानकारी देंगे और आगे भी एक नई अपडेट देंगे, कब तक ये बहाली पूर्ण होगी उसी के रिगार्डिंग भी हम बात करेंगे। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं, आपको ईमेल आईडी की ज़रूरत पड़ेगी इस फॉर्म को अप्लाई करने के लिए, मोबाइल नंबर की ज़रूरत पड़ेगी, आधार नंबर की, पैन नंबर की और ब्लड ग्रुप और आइडेंटिफिकेशन मार्क की ज़रूरत पड़ेगी। उसके बाद डॉक्यूमेंट की बात करें, डॉक्यूमेंट में आपको रेसिडेंशियल सर्टिफिकेट रिक्वायर होंगे। उसके बाद ओबीसी के लिए नॉन क्रीमी लेयर और कास्ट सर्टिफिकेट ईडब्ल्यूएस। उसके बाद जो है मार्कशीट में टेंथ का मार्कशीट चाहिए और सर्टिफिकेट। देखिए मार्कशीट अलग होता है और सर्टिफिकेट अलग होता है। सर्टिफिकेट आपको जब टेंथ क्वालिफाई करते हैं तो उसके जस्ट बाद नहीं मिलता है, तीन साल या दो साल या डेढ़ साल के बाद ही जो है सर्टिफिकेट मिलता है। अगर आप लोग सर्टिफिकेट अपने स्कूल से नहीं लेकर आए हैं तो वहाँ से जाकर जो है कि सर्टिफिकेट ले लें, आपको मिल जाएगा। और उसके बाद ये मार्कशीट हो गया जिसमें अंक प्रमाण पत्र होते हैं, जिसमें आप कितना मार्क्स लाए हैं वो मार्कशीट होता है। आई होप आपको ये चीज़ें समझ में आ रही होगी। और ट्वेल्थ का मार्कशीट और सर्टिफिकेट सेम मार्कशीट और सर्टिफिकेट लगेंगे। ये सारे को पीडीएफ में जो है कि सेव करके आपको स्कैन करके अपलोड करना होगा। बहुत ही अच्छे तरीके से कीजिएगा। अगर आपको फॉर्म भरने में किसी प्रकार की दिक्कत आती है अपने फ़ोन से तो आप लोग जो है कि साइबर कैफ़े में जाकर खुद से फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद डिप्लोमा के ऑल सेमेस्टर का सर्टिफिकेट, ऑल सेमेस्टर का मार्कशीट लगेगा और सर्टिफिकेट लगेगा। उसके बाद हम बात करें फ़ोटो लगेगा। फ़ोटो कितना के बी में चाहिए इसका जानकारी आपको पिछले वीडियो में हमने दे दिया है, वो वीडियो जाकर आप लोग देख लीजिएगा। तो फ़ोटो लगेगा और फ़ोटो वैसा होना चाहिए, सेल्फी फ़ोटो नहीं होना चाहिए, ब्लर नहीं होना चाहिए और लेटेस्ट फ़ोटो होना चाहिए। सिग्नेचर हिंदी और इंग्लिश में लगेगा।
ये जानकारी था डॉक्यूमेंट से रिलेटेड और पर्सनल डिटेल से रिलेटेड था। ये सारे डिटेल्स आप लोग फॉर्म अप्लाई करते हुए लेकर बैठिएगा। और एक बात और यहाँ पे हम ऐड करना चाहेंगे, फादर्स नेम और मदर्स नेम में स्पेलिंग बहुत ही अच्छे तरीके से एक एक करके लिखिएगा, क्योंकि इसमें भी स्पेलिंग मिस्टेक होती है। और जो है डेट ऑफ बर्थ सही तरीके से लिखिएगा। जो टेंथ का सर्टिफिकेट होगा उसी में से आप लोग देख कर लिखिएगा ताकि किसी प्रकार के गड़बड़ी ना हो। ये देख पा रहे होंगे, ये पीडीएफ जो है बाईस दस दो हज़ार बाईस के डेट में दैनिक भास्कर में अपडेट किया है। राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग में जो है दस हज़ार पदों पे जो दस हज़ार प्लस पदों पे बहाली होनी है, विज्ञापन निकाला गया है, इसके बारे में बताया गया है। इम्पोर्टेंट बात यह है, ये आप पढ़ पाइएगा, टेलीग्राम ग्रुप में अवेलेबल है ये। ये सीटों की संख्या बताया गया जो कि ऑलरेडी हमने बता दिया है वीडियो के माध्यम से। और यहाँ पे देख पा रहे होंगे, ये इसमें लिखा है कि दस हज़ार प्लस सर्वे कर्मियों की बहाली पूरी कर निर्धारित समय सीमा के भीतर जो है अमीन सर्वे पूरा कर लिया जाएगा। फरवरी के बाद पूरे बिहार में सर्वे कर्मियों की नई तरीके से पोस्टिंग की जाएगी। ये जो पोस्टिंग होगी इसकी नियुक्ति जो है बहुत ही जल्द क्लियर कर दिया जाएगा गाइज। फरवरी मंथ 2000 यानी फरवरी 2023 तक ये बहाली जो है क्लियर हो जाएगा, यानी सभी कैंडिडेट को पोस्टिंग हो जाएगा। तो बहुत ही जल्दी इसकी बहाली क्लियर होगी और होती भी है। राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग के मंत्री जो है इस पे बहुत ही अच्छे तरीके से काम करती है। और जो भी फर्जी कैंडिडेट है आप लोग फॉर्म नहीं अप्लाई करेंगे तो बेहतर होगा, क्योंकि आगे चल के आपकी यहाँ पे कार्रवाई होगी, पुलिस कार्रवाई होगी। अगर आप लोग फॉर्म भी भरते हैं उसके बाद जो शॉर्ट लिस्टेड होगा कैंडिडेट का, तब भी आपको कार्रवाई की जाएगी कि आपने फॉर्म क्यों डाला, क्योंकि जो फर्जी अभ्यर्थी हैं वो फॉर्म डालते हैं, उसके बाद जो है कि उनको मार्क्स यानी कि मेरिट बनाने में उनको दिक्कत आती है। आई होप आपको ये जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you so much watching this video.